दोस्तों, बहुत सा फ्रेंड का ये रिक्वेस्ट था कि इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में जो आपका main hoist, auxiliary hoist, long travel, cross travel, इसमें जो पैनल रहता है इसका कंट्रोल वायरिंग किस तरह से करना है, इसका प्रैक्टिकल वीडियो बना के अगर आप समझा दीजिएगा तो हम लोगों को क्लीन समझ में भी आएगा और कभी भी काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। और एक वीडियो में मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन भी पूछा था कि क्रेन में कौन सा स्टार्टर हम लोग उपयोग करते हैं। आज मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल में करके भी दिखाऊंगा और अपना जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और क्लीन आपको जिस तरह से समझा दूंगा आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और काम करने में आपको काफी हेल्प मिलेगा। इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में जो हम लोग स्टार्टर यूज करते हैं इसका नाम है rotor resistance control starter.
ये दोस्तों मास्टर कंट्रोलर है, ठीक है। जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो इसी टाइप आपको देखने के लिए मिलेगा। ये कौन सा मास्टर कंट्रोल है, फोर इंटू सिक्स का, मतलब इसमें गियर है चार गो, एक दो तीन चार, और इसके अंदर में छः गो किट है। देखिए मास्टर कंट्रोलर लिखा हुआ है। एकदम दोस्तों धीरे धीरे आपको क्लीन समझना है। अभी मैं मास्टर कंट्रोल खोल के दिखाऊंगा तो आपको और कुछ डाउट नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर कर लेना है, क्योंकि जब भी आप इलेक्ट्रिकल का काम कीजिएगा डाउट रहेगा तब क्या होगा, कनेक्शन करने में आपको दिक्कत होगा। ये हो गया फोर इंटू सिक्स का मास्टर कंट्रोलर, ठीक है। इसके अंदर में छः गो किट है, एक रिवर्स, एक फॉरवर्ड और तीन गो स्टेप का, रेजिस्टेंस वन टू थ्री और एक न्यूट्रल किट के लिए। मतलब न्यूट्रल किट किस लिए लगा हुआ रहता है ना, प्रोटेक्टिव पैनल के साथ इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। ये कनेक्शन में मैं आप लोगों को न्यूट्रल का जो किट है इसका कनेक्शन नहीं करूँगा। अभी पहले आपको कन्फर्म करना है कौन सा किट किसका। ये हो गया आपका फॉरवर्ड का, ये रेजिस्टेंस वन, रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस थ्री, ये रिवर्स का, ये resistance one, resistance two, resistance three. Clean समझ में आ गया है, अब कुछ भी डाउट नहीं रहना चाहिए। अब इसका कनेक्शन किस तरह से करेंगे ना, मास्टर कंट्रोलर में जो आपका किट रहता है इसमें दो टर्मिनल रहता है, एक इनपुट, इनपुट में आपको 110 वोल्ट सप्लाई देना है, और जो मास्टर कंट्रोलर में रिवर्स और फॉरवर्ड के ये दो गो किट है एक दूसरे को लूप कर देना है, जो इसका इनपुट टर्मिनल है।
ये देखिए लूप लगा दिए। यहाँ से आउट करने के बाद नीचे नीचे एक बार डाल लेना है wire. Forward reverse resistance one, resistance two, resistance three, rotor resistance control starter, यही आज मैं आप लोगों को करके दिखा रहा हूँ। अभी देखिए ये लूप लग गया, ये जो वायर है ये नीचे से आ गया, एकदम क्लीन आपको समझना है। फिर ये जो रेजिस्टेंस का तीन गो किट है इस पे भी आपको लूप लगा के कनेक्शन करना है। मतलब इस जगह में जो आपका 110 वोल्ट सप्लाई आएगा, पाँच गो किट में 110 वोल्ट सप्लाई पहुंचना चाहिए इनपुट में, और इनपुट में ही हम लोग फेज सप्लाई देता हूँ 110 वोल्ट। देखिए इस तरह से आपको लूप लगा देना है। अभी ये जो आपका फॉरवर्ड रिवर्स रेजिस्टेंस वन, रेजिस्टेंस टू, ठीक है, इसमें आपका जो ए टू पॉइंट है, ए टू पॉइंट में हमेशा मैं आप लोगों को बताया हूँ कि न्यूट्रल का कनेक्शन करना है। टाइमर जो है, टाइमर का जो ए टू पॉइंट है उस पर भी आपको न्यूट्रल का कनेक्शन करना है। ये देखिए इस तरह से आपको लूप लगा हुआ रहता है मास्टर कंट्रोलर में, 110 वोल्ट यहाँ पे आएगा। एमसीबी में जो आपका आउटपुट है, जो फेज वाला है कनेक्शन, एमसीबी में एक वायर कनेक्ट करना है और थर्मल ओवरलोड लेकर 95 में दे देना है और 96 से आउट करके सीधा मास्टर कंट्रोल में दे देना है। मास्टर कंट्रोल में दे देंगे जो इनपुट टर्मिनल है इसमें, तो 110 वोल्ट हमारा जो रेजिस्टेंस वन टू थ्री तीनों किट को मिल जाएगा और रिवर्स फॉरवर्ड को भी मिल जाएगा। बहुत आसान तरीके से आपको कनेक्शन करना है और एकदम क्लीन आपको पहले अच्छा से समझना है। एक बार अच्छा से समझ लीजिएगा, कभी भी काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। और जब आप कंट्रोल वायर का कनेक्शन कीजिएगा, सारा वायर को अच्छा से टाइट कीजिएगा। देखिए ये आपका जो थर्मल ओवरलोड मास्टर कंट्रोलर में जा रही है 110 वोल्ट, और जो एमसीबी का और एक टर्मिनल है उसमें आपको न्यूट्रल का कनेक्शन दे देना है। मैं बहुत सिंपल तरीके से आप लोगों को बता रहा हूँ। ये हो गया आपका कौन सा, ये हो गया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्टर का किट। जो मास्टर कंट्रोलर का किट है इसका आउटपुट में एक वायर कनेक्ट करना है और यहाँ से लेके आ जाना है। जो आपका रिवर्स का कॉन्ट्रैक्टर है, रिवर्स का कॉन्ट्रैक्टर का एनसी पॉइंट में इन करना है, फिर यहाँ से आउट भी करना है।
यहाँ से आउट करके किस में देना है वो तो आपको ऑलरेडी मैं बहुत सारा वीडियो में बताया हूँ कि रिवर्स फॉरवर्ड का कनेक्शन क्रेन का किस तरह से करना है। ये एनसी है, इसका आउटपुट में एक वायर आपको कनेक्ट करना है और यहाँ से आउट करके सीधा आपको दे देना है जो फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर है इसका ए वन का पॉइंट में, वो भी मैं करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तब क्या होगा और कुछ डाउट नहीं रहेगा, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए फॉरवर्ड का जो कॉन्टेक्टर है इसका ए वन का पॉइंट में दे दिया हूँ। इस तरह से दोस्तों जो आपका डाउट है ना एकदम क्लियर कर लेना। देखिए दे दिया हूँ, क्लीन समझ में आ गया है। अभी सेम टू सेम दोस्तों ये जो आपका रिवर्स का किट है, रिवर्स का किट का जो आउटपुट है इसमें एक बार आपको कनेक्ट करना है और कनेक्ट करने के बाद सीधा आ जाएगा जो फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर है, फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर का एनसी में। और मास्टर कंट्रोल में जब कनेक्शन कीजिएगा एक बार चेक भी कर लीजिएगा, तब कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। देखिए जो आपका रिवर्स का कॉन्टेक्टर रहता है ना, उसमें आने से पहले मास्टर कंट्रोल में चेक करना पड़ता है। देखिए रिवर्स का कॉन्टेक्टर में ले जो मास्टर कंट्रोल में किट है अभी उसमें कनेक्शन करना है। तो इसका कनेक्शन क्या होगा, तो रिवर्स का जो किट है वो जब एनसी बनेगा तो फॉरवर्ड का जो कॉन्टेक्टर इसका एनसी में आएगा और यहाँ से आउट करके किसमें देना है, जो आपका रिवर्स का कॉन्टेक्टर है इसमें। जो आपका थर्मल ओवरलोड रिले का 96 है इसमें एक वायर आपको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करके जो फॉरवर्ड और रिवर्स है इसका दोनों का एनओ में देना है, क्योंकि जब आपका चाहे फॉरवर्ड साइड काम करे या रिवर्स साइड काम करे, दोनों साइड में आपका रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर ऑपरेट होना चाहिए। अभी देखिए रिवर्स का एनओ में कनेक्शन कर देना है, मतलब थर्मल ओवरलोड रिले का 96 में एक बार कनेक्ट करना है, वहाँ से आउट करने के बाद जो रिवर्स का कॉन्टेक्टर है इसका एनओ में देना है और यहाँ से जो फॉरवर्ड का एनओ है इस पर आपको एक लूप लगा देना है। एकदम क्लीन, बहुत आसान है, बहुत आसान तरीके से आप कनेक्शन कर सकते हैं। फिर क्या करना है, जो आपका फॉरवर्ड और रिवर्स का एनओ का आउटपुट है यहाँ पे एक वायर मतलब एक साथ में दो वायर कनेक्ट करके जोड़ देना है। एक वायर आपका चला जाएगा रिवर्स का एनओ में और एक वायर आपका सीधा चला जाएगा टाइमर में। वो भी मैं करके आपको दिखाऊंगा, तब क्या होगा आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। देखिए ये रिवर्स का एनओ में कनेक्ट कर दिए तो रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों एनओ आपका लूप हो गया। अभी ये जो एक नंबर टाइमर है, एक नंबर टाइमर का ए वन में देना है, ए वन में दे दिया हूँ, ठीक है।
अभी रेजिस्टेंस कॉन्टैक्टर का कनेक्शन करना है। ये आपका एक नंबर किट है, इसका आउटपुट में एक वायर आपको कनेक्ट करना है। फिर यहाँ से जो आउट होगा ये आपका किस में जाएगा, जो आपका टाइमर का पंद्रह नंबर है, पंद्रह नंबर में इन करना है, क्योंकि टाइमर में आपका पंद्रह और सोलह नंबर एनसी होता है और पंद्रह और अठारह एनओ होता है। तो पंद्रह नंबर में दे दिए, एक वायर कनेक्ट कर दिए। अभी अठारह नंबर से एक वायर आपको आउट भी करना है। अठारह नंबर में एक वायर लगा दिया हूँ। फिर यहाँ से आपका किस में जाएगा, ये एक नंबर टाइमर है, ठीक है। इसका जो अठारह नंबर पॉइंट है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा क्लीन। देखिए ये अठारह नंबर पॉइंट है, अठारह नंबर से एक वायर कनेक्ट करना है। यहाँ से सीधा आ जाएगा जो आपका ये एक नंबर रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर है, एक नंबर रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर का ए वन का पॉइंट में इस जगह में दोस्तों आपको एक साथ में दो गो वायर जोड़ना है। तब क्या होगा, अब बहुत आसान तरीका से कनेक्शन कर पाइएगा। अभी देखिए एक जोड़ रहा है, अभी और एक तार जोड़ना है। ये देखिए ये दो तार हो गया। अभी एक वायर तो आपका ए वन में कनेक्ट हो गया, यहाँ से फिर आउट करके किस में जाएगा, एनओ में जाएगा। देखिए ये एनओ में दे रहा हूँ, एनओ में कनेक्ट हो गया, फिर एनओ से आउट भी करना है। तो एक नंबर रेजिस्टेंस हमारा ऑन हो जाएगा एक नंबर टाइमर से। अभी ये जो एनओ है इसका आउटपुट में एक वायर जोड़ना है। जैसे एक वायर जोड़िएगा यहाँ से आउट होकर सीधा आ जाएगा जो टाइमर है दो नंबर, दो नंबर टाइमर का ए वन का पॉइंट में यहाँ पे आपको एक वायर जोड़ देना है। ए वन में जोड़ दिए हैं। फिर इसका जो अठारह नंबर पॉइंट है यहाँ से एक वायर कनेक्ट करना है और आउटपुट करके देना है। मतलब जो आपका मास्टर कंट्रोल का इनपुट है ये दो नंबर रेजिस्टेंस का किट है, यहाँ से एक वायर कनेक्ट कर दिए और टाइमर का जो पंद्रह नंबर पॉइंट है यहाँ पे इन कर दिए। मतलब पंद्रह नंबर में वायर कनेक्ट हो गया और अठारह नंबर से आउट होकर चला जाएगा, जैसे मैं आपको बताया हूँ। ये पंद्रह नंबर में कनेक्ट हो गया। सेम टू सेम तीनों टाइमर का आपका कनेक्शन करना है। मैं फिर भी आप लोगों को करके दिखा दे रहा हूँ, तब क्या होगा और कुछ डाउट नहीं रहेगा। अठारह नंबर से आउट होकर आ गया आपका रजिस्टेंस नंबर का दो नंबर कॉन्टेक्टर में। यहाँ पे भी दो वायर है, एक वायर ए वन में देना है, फिर यहाँ से आउट करके एनओ में देना है, फिर एनओ में इन करना है, फिर एनओ से आउट भी करना है। आउट करके सीधा आ जाएगा तीन नंबर टाइमर में। बहुत आसान तरीका है, इससे आसान दोस्तों और मिलेगा भी नहीं। ये हो गया एनओ में कनेक्शन। फिर यहाँ से एक वायर आउट भी करेंगे, आउट करके दे देंगे जो तीन नंबर टाइमर है इसका ए वन का पॉइंट में। उसके बाद इसको चेक भी करेंगे।
देखिए इसका एनओ में एक वायर कनेक्ट कर दे रहा हूँ, यही वायर आपका सीधा आ जाएगा टाइमर का ए वन का पॉइंट में। प्रैक्टिकल में थोड़ा सा टाइम लगता है, टाइट वेट करना पड़ता है ना। यहाँ से आउट होकर किस में आएगा, जो आपका तीन नंबर टाइमर है इसका ए वन में, ए वन में कनेक्ट कर देंगे। ए वन में कनेक्ट हो गया। अभी जो आपका मास्टर कंट्रोल है इसका जो तीन नंबर स्टेप है, तीन नंबर स्टेप में एक वायर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। देखिए ये तीन नंबर स्टेप है, इसके स्क्रू थोड़ा टाइट था तो लूज हो गया। अभी तीन नंबर में एक वायर कनेक्ट कर देना है। यहाँ से फिर आउट करके वही सेम कनेक्शन है, टाइमर का जो पंद्रह नंबर है इसमें इन करना है और अठारह नंबर से आउट करके आपका जो कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर का तीन नंबर जो स्टेप है रेजिस्टेंस का, उसका ए वन में दे देना है। पंद्रह नंबर में इन हो गया, फिर अठारह नंबर से आउट भी करना है। अठारह नंबर में आउट हो गया, आउट होने के बाद आ जाएगा सीधा आपका ए वन का कॉयल में। अभी इनपुट सप्लाई दे देंगे और इसको एक बार चेक कर लेंगे कि ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अभी मैं करके आप लोगों को दिखा दूंगा। ये फेज का कनेक्शन हो रहा है, हो गया। थोड़ा ड्रेसिंग कर लीजिएगा, तब क्या होगा, ड्रेसिंग करके मतलब जब पैनल बनाइएगा तब ड्रेसिंग करना है। अभी जस्ट मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ वीडियो में कि करना ज़रूरी है। अभी देखिए ये आपका हो गया रिवर्स वाला ऑन, रिवर्स का कॉन्टेक्टर ऑन है, ऑफ करके भी दिखाऊंगा, ये ऑफ हो गया। फिर ये रिवर्स का कॉन्टेक्टर ऑन हो गया, टाइमर भी ऑन हो गया। देखिए टाइमर थोड़ा देर के बाद, मतलब जो टाइम कंप्लीट होगा तब क्या होगा, ये फिर रजिस्टर। अभी देखिए ये टाइम कंप्लीट हो गया तो रिवर्स कॉन्टेक्टर ऑन है, एक टाइमर ऑन है और ये मास्टर कंट्रोल का जो किट है ये भी एनसी बना हुआ है। अभी एक नंबर स्टेप लगा दिए तो एक नंबर स्टेप का कॉन्टेक्टर ऑन हो गया। अभी जब दो नंबर लगाएंगे तो दो नंबर ऑन होगा।
ये देखिए दो नंबर ऑन हो गया, मतलब टाइमर का टाइम जब कंप्लीट होगा तभी ऑन होगा। अभी तीन नंबर ऑन हो गया। इस तरह से दोस्तों आप रोटर रेजिस्टेंस कंट्रोल स्टार्टर बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं और इसका कंट्रोल वायरिंग भी कर सकते हैं। और एक बार फॉरवर्ड साइड भी चेक करके आपको दिखा दूंगा तो और कुछ डाउट नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी देखिए ये फॉरवर्ड का है, ये फॉरवर्ड कंडक्टर ऑन है, ये बंद हो गया, ये ऑन है। अभी रेजिस्टेंस का एक नंबर किट लगाएंगे तब क्या होगा, टाइमर में ऑलरेडी तो टाइमर एक ऑन है, एक नंबर टाइमर, टाइमर का एन ओ एन सी बनेगा और एक नंबर रेजिस्टेंस ऑन होगा। एक नंबर रेजिस्टेंस ऑन हो गया। अभी दो नंबर लगाएंगे, दो नंबर भी ऑन हो गया। अभी तीन नंबर लगाएंगे, तीन नंबर भी ऑन हो गया। इसी तरह से दोस्तों आपको कनेक्शन करना है।
दोस्तों इलेक्ट्रिकल का काम सीखने में अगर आपको कुछ दिक्कत हो रहा है तो हर बुधवार को सुबह 10 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक मेरा जितना सारा फ्रेंड है मैं सबके साथ फोन कॉल में बात करता हूं। रात को 9 बजे से लेके 10 बजे तक यूट्यूब चैनल में लाइव रहता हूं। जितना सारा फ्रेंड जो जो क्वेश्चन पूछता है सब क्वेश्चन का आंसर देता हूं और जितना हो सके मैं हेल्प करता हूं। फेसबुक, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इलेक्ट्रिकल का ग्रुप जितना सारा है सबका लिंक यूट्यूब चैनल का अबाउट में आपको मिल जाएगा। और फिर भी अगर कुछ डाउट है तो आप मेरा व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं हर रोज। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।